ओम स्री गनी शैनम दोस्तू एश्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक सुवागत हैं दोस्तू आज 21 वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 जून मंगलवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मेश रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन जो से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनी शर्वयापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सकें चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आपका प्रियास आज आपको अच्छी क आमिया भी दिला सकता है यदि आप राजनीती में विश्वास रखते हैं तो इस समय प्रियास कर सकते हैं आपको सफलता प्राप्त हो सकती है संतान पक्ष आज अनुकूल रहने की संभावना बन रही है आज आपको अचानक धन प्राप्ति के भी अवसर प्राप्त हो सकते ह इसमें आपका भग्य अच्छा साथ देगा साती साथ आज आपके प्रते कारे सरल्टा पूरुवक संपन होंगे किसी मनोहर इस्थल पर प्रवास हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात होगी जो लाबदैक रहेगी घर की साज सजावट में नयापन लाएंगे वहन शुक भ भरा की नविन्ता से व्यपार प्रगर्ती की दिसा में अगरसर होने लगेगा कला के प्रती आज आपकी अभीरूची विशेश रहेगी आपकी आज अनेको एक्छाएं पूरी हो सकती है जिससे आप प्रसंद चित रहेंगे और बहुत समय से अटकी हुई कोई योजना पू कामलों में आनंद और संतोस की भवना का अनुबब होगा इश्वर की आरादना जाप और अध्यत्मिक्ता आपको सांती का अनुबब कराएंगे कार्य छेत्र में अपनी मेहनत से सफलता मिलेगी इसके फलसरूप आत्म विश्वास बढ़ेगा और मन उत्साहित रहेगा कार भारती मौज मस्ती करेंगे और पढ़ाई में जो मेहनत की है उसका फलसरूप के रूप में भी मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आज का समय आपके लिए काफी उतार चड़ाव से भरा रहने के बावजूद भी काफ खुद को गहरा पाएंगे कार्यभार की आज अधिकता रहेगी जिससे शाररिक तता मांसिक रूप से ठकान का अनुबब करेंगे मनोरंजन सौंदर्य प्रशादन आभूशन आदी के पीछे आज खर्च हो सकता है तनाव से बचने के लिए अपना कीमती वक्त बच्चों के साथ गुजारें जल्दबाजी में फैसला ना लें ताकि जिंदगी में आगे आपको पच्चताना ना पड़ें साथी साथ अपना काम किसी और पर ना टालें और स्वेम अपना कार्य करने की आदर नालें माता पिता का अवस्चे ध्यान रखें क्योंकि उनकी सेवा के बिन भग्य और सुख की प्राप्ति असंभव है साथिसाथ किरोध पर नियंतन एम वानी पर आज आपको सहियम रखना पड़ेगा ऐसा ना हो कि किसी का भला करने की आफत को गले आप लगा बेठें आग पानी और वाहन दुरगटना से समल कर रहें बदनामी और निसेदादमक विचारों से दूर रहना आपके लिए हित कर रहेगा दैनिक कारों में थोड़ा अवरोध आएगा साथिसाथ कुछ परिस्तितियां आज ऐसी बन सकती हैं जो तनाव बढ़ाएंगे धर्मिक कारों के पीछे धन खर्च हो सकता है नए काम में रुकावट आ सकती हैं समस्याओं को सुल्जाने के लिए किसी की सला आप अवश्च चलें दोस्तों से वाद विवाद करने से बचें बहस करने से मुसीबत में आज आप फस सकते हैं यात्राओं को भी आज आप टालें आपके लिए अच्छ रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लवलाइफ के रहने वाली है दोस्तों परेम संबन्दों को मदूर बनाए रखने का प्रियास सफल हो सकता है दामपत जीवन आज अच्छा हो सकता है दामपत्य जीवन में तनाव उत्पन हो रहा है वह भी आज समाप्त हो सकता है आपको लव पार्टनर के साथ रोमांस करने का भरपूर मुका मिलेगा और आपके रिस्ते में मजबूत ही आएगी अपने प्रेम प्रसंग के बारे में इधर उधर की बाते ना करें आपको अपने जीवन में प्यार और रोमांस का स्वागत करने के लिए तयार रहना चाहिए यदि आप किसी रिस्ते में पहले से हैं या किसी की तलास में हैं तो वह मिल सकता है तो आपको इस मामलों में खुसी मिल सकती हैं रोमांटिक आकर्षण की आज संभावना है आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आपका वेवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेभार की आज अधिक्ता रहेगी लेकिन अपने प्रियासों से कारों में आपको सफलता मिलेगी वेवशाय में धन लाब और नौकरी में तरक्की के योग रहेगे अधिकारी आज आपके काम से प्रसन रहेगे प्रॉपर्टी में निवेश करना लाबदाएक रहेगा कार चृत्र में आज माहूल काफी अच्छा रहेगा और वैपार वैवसाय में आपको सफलता अच्छी प्राप्त होने की संभावना रहेगी आर्थिक लाब प्राप्ती के रास्ते खुल सकते हैं धनलाब संचे करने का भी प्रतन सफल हो सकता है साथ साथ आज आज आपको अपने वैवसाय को लेकर कोई यात्राएं हो सकती हैं जिनका आपको शकारत्मक प्रेणाम प्राप्त होगा जिसका आप लंबे समय से इंतजार कर रहे थे, विध्यारतियों के लिए भी दिन आज का मिला जुला रहने वाला है, दोस्तो बात कर लेते हैं आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है, दोस्तो ब्रहम, भे, वे पीडा की इस्तिती आज उत्पन होने के पूरे आसार बने हुए खान पान पर आज आपको विसेज ध्यान देना होगा, वरना पाचन किरिया खराब हो सकती है, जिसके कारण पूरे दिन मन खराब रहेगा, स्वैम का ध्यान रखें और खुद को किसी भी तरह मांसिक रूप से कमजूर ना पढ़ने दें, तनाव को दूर करने के लिए अप आप अपने खान पान पर ध्यान दें, और अपने स्वास्त को और भी अच्खा रखने के लिए आप रोज़णायोक करें, वयाम करें, स्वस्त रहें, दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आप के लिए विशेश रपाय क्या हैं, दोस्तो आज आप इश्रान आदिशे निरुत रहोने के बाद भगवान बजरंग बली जी के मंदर जाएं और भगवान बजरंग बली जी को आप गुड और चने का प्रशाद अवश्य चड़ाएं और साती सात वहीं बैठकर हनमान 40 का भी एक बार पाठ आप बहुती सच्य वन से, बहुती श्रदभाव से अवश्य करें और अपनी मनों काम नए मांगे या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चलने ही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फ जरंग बली अवश्य रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद